हेलो फ्रेंड, वेलकम डिजर चैनल एक्सालिशन, जीपेट, नाइपर, फार्मसिस, ड्रग्स इंस्पेक्टर के एक्सक्लोजिव सीरीज में आपका स्वागत है, आज के शॉर्ट और फास्ट वीडियो में डिसकस करेंगे, इंजाइम, देर बेसिक कॉंपुटिटिव और न पार्ट में क्लासिफाई किया है, एक कॉंपुटिव इनिबीटर्स ड्रग का, और दूसरा है आपका नॉन कॉंपुटिव इनिबीटर्स की क्लास का, इसको भी इंडिविडियोल अगर आप देखेंगे, तो फिर उसके अंदर तीन और सब टेबल क्लासिफाई होते हैं, ए इसके अंदर पहला एक्जामपल हमारे ड्रग का वह है अलोपिरिनॉल, अलोपिरिनॉल को तो आप जानते हैं, यह जो अलोपिरिनॉल है वो कब यूज होता है, यह यूज होता है आपके गाउट के ट्रेटमेंट के लिए, गाउट एक मेटाबॉलिक डिजीज है, यह भी आप जानते हो, जहां पर आपके ब्लड में यूरिक एसिट का लेवल जादा होने लगता है, फिर वो ग्रेटेशनल फोर्स की वज़े से डाउंसाइड ग्रेविटी की चले जाता है, और आपके जॉइंट्स पे पैर के जॉइंट्स पे डेपोजिट होने लगते हैं, जिस एलोपिरिनॉल है, वो competitively इनिबीट करता है, एक मत्वपूर्ण एंजाइम को, जो की गौट के process के लिए responsible है, वह है आपका जैन्थीन ओक्सिडेज, यह जैन्थीन ओक्सिडेज ही आगे जाकर के आपके यूरिक एसिट के बनने के लिए responsible है, तो अगर हम एलोपिरिनॉल को आपके एलोपिरिनॉल ने competitive तरीके से inhibit कर दिया, समझ में आ गया पहला point, most important one में से एक है, उसके बाद next जो हमारा drug है, वह है dicumrol, यह कौन से enzyme का effect करता है, किसको competitive तरीके से inhibit करता है, यह inhibit करता है vitamin K, epoxide reductase को, यहाँ पर एक चीज़ देखिए, यह vitamin K आपको दिखाए दे र और अगर आप इसको inhibit कर दोगे, तो आपका blood clot होगा नहीं, तो ऐसे agent जो की blood के clot को inhibit करने का काम करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं anticoagulant, तो अगर आप इसे inhibit करते हैं, तो इसका use हम anticoagulant के रूप में कर सकते हैं, इसके बाद हमारा अगला जो drug है, वह है isoniaz आइसोनियाजाइड एंटी टुपोकुलर ड्रग के अंदर यूज होता है और यह किस एंजाइम को कॉम्पेटिवतर के से इनिबीड करता है यह इनिबीड करता है आपका पारिडॉक्सल फॉस्पेड को और पारिडॉक्सल फॉस्पेड को इनिबीड करके यह थेरापोटिक produce करेगा आपके त्योबर क्लोस में वह इसके बाद जो next हमारा drug है वो है नियो स्टिगमिन ये नियो स्टिगमिन अफेट करता है एसेटाइल कोलीन एस्टरेज को एसेटाइल कोलीन एस्टरेज को तो जो आपका Neostigmine है, वो इसी Acetylcholine Asterase को Inhibit करता है, competitive तरीके से, और इसी के इस property की वज़े से हम इसका यूज़ करते हैं, Myasthenia Gravis के case में. Next हमारा जो drug है, वो है आपका Penicillin, Penicillin the most important one, antibiotic की रूप में यूज़ हो ज़ता है, और ये किस enzyme को affect करेगा, ये affect करता है, trans peptides, और इसको affect करेगा competitively, तो फिर आगे दा करके antibiotic की रूप में यूज़ होगा, और इसका जो specific nature होगा, वो होगा bacteria seedal, bacteria seedal मतलब जो bacteria को पुई तरह से kill कर देता है, seedal मतलब kill करने वाला, तो यहाँ पर killing activity शो कर रहा है आपका, next जो हमारा drug है, वो है methotrexate, methotrexate affect करता है dihydrofolate reductase को, और आपने ये भी पढ़ा होगा, कि folic acid का responsibilities कितना important होता है, different activity के लिए, और इसी को affect करके, यानि कि dihydrofolate reductase को affect करके, ये use हो जाता है leukemia के case में, तो अभी हमने पहला double खतम किया, जिसमें हमने बात किया competitive inhibitor के बारे में, अभी हम second part देखने वाले हैं, जहांपे हम बात करेंगे non competitive inhibitors के बारे में, इसके क्या example है, कौन सा enzyme affect होता है, और क्या use होता है, वो भी देख लेते हैं, सबसे पहला हमारा drug है अभा है diacil firam के हमें, कौन सा enzyme को non competitive करता है, यह affect करता है aldehyde dehydrogenase को, aldehyde dehydrogenase को affect करने की वज़े से, इसका use हम alcohol के intake को बंद करने के लिए कर सकते हैं, आगे आपको इसका पूरा table पड़ा हुआ है, हमारे इसी चैनल पे, अगर आप वहाँ पे देखेंगे, search करेंगे alcohol and diacil firam, तो पुरा mechanism स अरिके से, carbonic anhydrase को inhibit करेगा, तो इसका जो use होता है, वो glaucoma को treat करने के लिए, coming to the next one, that is atorvastatin, यह जो atorvastatin है, वो HMG coenzyme A reductase inhibitor class के drug है, जिस हम statin drug भी कहते हैं, इसका जो use होता है, वो आपके antihypileptic drug के रूप में use होता है, और इसका जो enzyme है, जो affect होता है, वो है HMG coenzyme A reductase, और यह चीज़ें आपके लिए किसमें use होंगी, जैसे मैंने कहा, आपको hyperlipidemia के case में, इसको treat करने के लिए use किया जाता है, next जो drug हमारा हो है, omeprazole, जो की proton pump category का example है, proton pump inhibitor category का drug example है, और यह किसको affect करता है, यह H+, K+, ATPase को affect करेगा, और फिर definitely इसका जो use है, वो आ आपके hyperacidity के case में use होगा, और in case of asthma भी, कभी-कभी acidity को कम करने के लिए, कम करने के purpose से इसको use किया जा सकता है, यह acidity किसी भी case में हो, जिस case में CVIT को आपको manage करना हो, वहाँ पे इस omeprazole का use करते हैं, basic purpose है कि acidity को कम करना, अब जिस condition में acidity थोड़ा सा और add-on को morbid condition में बदल सकता है, वहाँ पे इसकी priority और है, तो example के लिखा हुआ है, in case of asthma, बाकि यह और भी case में हो सकते हैं, जैसा मैंने कहा कि जो table हमने use किया है, आपके textbook of pharmacology by प्रसंद आरभंडारी, theme medical fabricious का, तो इससे regarding जो भी detail आपको चाहिए, वीडियो के description box में डला हुआ है, ये book काफी अच्ची है, आप इससे देख सकते हैं, thank you so much for this video, नमस्कार, take care